Hey guys welcome to SUCCESS DILIP मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज निकाली गई है Indian Navy Tradesman मेट की। ट्रेड्समैन मेट एक बहुत अच्छी खासी जॉब्स है फॉर आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए। इंडियन नेवी में एक पोस्ट होता है, ये पोस्ट लगभग ग्रुप सी लेवल की पोस्ट होती है, सिविलियन की पोस्ट होती है। तो यहाँ से वैकेंसीज निकाली गई है, बहुत बड़ी खुशखबरी है, परमानेंट जॉब्स की रिक्रूटमेंट होती है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने एक्चुअली हो सके पहले अप्लाई कर लिया होगा, लेकिन ये जो वैकेंसीज है काफ़ी सारे स्टूडेंट को नहीं पता होगी, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म लिंक एक्टिवेशन में काफ़ी डिले हो चुका था। तो सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे इसकी एक्टिवेशन लिंक ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ऐसा नहीं है, एक्टिवेशन लिंक एक्टिवेट है। कब तक अप्लाई कैसे करना है सब कुछ मैं बताऊंगा। इससे पहले थोड़ा शॉर्ट में जानकारी भी दे दूंगा कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को हो सके ना पता हो तो अप्लाई कर ले, बहुत बड़ी जॉब है ये, ध्यान रखना। चलिए अब डिटेल में जानकारी लेते हैं थोड़ा सा। तो गाइस यही वो Official Notification है जो कि रिलीज़ की गई है Indian Navy Tradesman मेट की। ये निकोबार कमांड की वैकेंसीज है, यानी अंडमान गवर्नमेंट इसे लीड करती है और यहीं से रिक्रूटमेंट आउट की गई है गाइस। तो सबसे पहले देख लो, ये ट्रेड्समैन मोट मेट जो है सिविलियन ग्रुप सी की पोस्ट है, अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में आपको सैलरी प्रोवाइड करती है। इन हैंड सैलरी की मैं बात करूं तो पच्चीस से सत्ताईस हज़ार के बीच में होती है जब इन, इनिशियली आप ज्वाइन करते हो तो। ट्रेड्समैन मेट की पोस्ट है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है एक सौ बारह, जहां पर जनरल के लिए तैंतालीस है, ओबीसी के लिए बत्तीस है, एससी के लिए अठारह है, एसटी के लिए आठ पोस्ट पर वैकेंसीज एंड ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ग्यारह पोस्ट पर है, जिसमें से अप्लाई करने के लिए टोटल बावन ट्रेड आईटीआई वालों के लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है। बावन ट्रेड बहुत होता है, बावन ट्रेड के लिए रिक्रूटमेंट है। और यहाँ पर मैं बात करूँ नेक्स्ट की, इसमें जो रिजर्वेशन मिलने वाली है ऑल कैंडिडेट को मिलेगी। एज लिमिट अठारह से पच्चीस साल रखी गई है। Then age relaxation सभी को मिलने वाली है, एस टी एस वालों को फाइव एंड ओबीसी वालों को थ्री इयर्स का। क्वालिफिकेशंस देख लो, आईटीआई पास आउट होने चाहिए, टेंथ विद आईटीआई। आईटीआई कौन कौन से ट्रेड से होनी चाहिए मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। मोड ऑफ सिलेक्शन यही होगा, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे, सबसे पहले जो भी अप्लाई करेंगे फॉर्म भरेंगे, उसको स्क्रीनिंग की जाएगी टेंथ के मार्क्स के अकॉर्डिंग। उसके बाद one is to two five ratio में उसको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा फॉर रिटन टेस्ट के लिए, यानी कि उसकी एग्जामिनेशन होगी। देखिए मैं ये, अ, डिटेल पहले बता चुका हूँ, अगर आप अभी तक, अ, पहले फॉर्म नहीं भरे तो जाकर भर लो, डिस्क्रिप्शन में वीडियोस का लिंक है, फॉर्म कैसे भरनी है मैं ये वीडियोस इसलिए डिटेल में बता रहा हूँ नोटिफिकेशन वाइज, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट होते हैं जिनको पता नहीं होता है, तो वो फाइनली अभी लास्ट स्टेज में जो वो देख ले तो आराम से वो फॉर्म फिल कर सकता है बंदा। स्कीम एग्जामिनेशन सिलेबस आप देख सकते हैं, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग 25 क्वेश्चन पूछी जाएगी, जनरल इंग्लिश होती है 25 क्वेश्चन का, मैथ पूछा हो जाएगा 25 क्वेश्चन का, और जनरल अवेयरनेस होता है 25 क्वेश्चन का, यानी कि 100 क्वेश्चन यहाँ पर पूछी जाती है, जिसके लिए यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर 90 मिनट का टाइम आपको जो है वो दी जाएगी। स्कीम एग्जामिनेशन जो सिलेबस है आप देख सकते हैं, सिलेबस कहाँ से कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएगी। और एग्जामिनेशन सेंटर यार आपका पोर्ट ब्लेयर में होने वाला, ये देख लेना, क्योंकि जो भी कैंडिडेट एग्जाम देने जाएगा उसका एग्जाम पोर्ट ब्लेयर में होगा, और पोर्ट ब्लेयर में एग्जाम होने का मतलब आप समझ रहे हैं, आपको प्लेन से एग्जाम देने जाना होगा और प्लेन से जाओगे अप्रॉक्सीमेटली कम से कम 18 से बीस हज़ार का खर्चा है सिर्फ आपको एग्जाम देने जाने में। तो ये देख लो, देखिए इसकी ऑनलाइन फॉर्म 6 अगस्त से स्टार्ट हुई थी और 6 सितंबर तक लास्ट डेट है, यानी कि कल तक इसकी फॉर्म लास्ट डेट रखी गई है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है फटाक से कर लो। वीडियोस मैंने बना दिए गए, free of cost form fill up करने की डेट है और free of cost form fill up होती है। बहुत बड़ी भर्ती है यार, आप अगर आपको जॉब मिल जाती है, भले ही खर्चा है, तो अपॉर्चुनिटी अच्छी आपको मिलेगी, प्रमोशन बहुत ज़्यादा होगा आपको इसमें अंडमान कमांड में। ओके, तो जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अप्लाई करो और कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताओ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।